Indian Ordnance Factory Recruitment के बारे में सुनेंगे तो आप जरूर शक होंगे कि क्या हमको वैकेंसी देखने मिल रहा है इस साल। जी हाँ गाइज, यहाँ पे लगभग 5000 अपकमिंग वैकेंसी है, बट ये परमानेंट जॉब की वैकेंसी नहीं है। डिटेल में बताऊंगा, वीडियो को एंड तक देखना होगा। और गाइज, Indian Ordnance Factory काफी दिनों से पड़ा है, ना अप्रेंटिसशिप रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है, ना परमानेंट जॉब की रिक्रूटमेंट आ रहा है। बट यहाँ पे थोड़ा शुभ संकेत निकल के आ रहा है, मतलब यहाँ पे आपके लिए अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है गाइज। तो चलिए मैं पूरा विस्तार में डिटेल में बताने वाला हूँ क्या एडवर्टाइजमेंट है और कितने पोस्ट आया है और कौन सा यूनिटी के लिए आया है। और उसके साथ बताना चाहूंगा, अगर आप एक फिटर स्टूडेंट हो तो आप हमारे कोर्स में एनरोल हो सकते हो। मैं एक बंडल कोर्स बना के रखा हूं जिसमें आपको लगभग 20 से 40 टेस्ट सीरीज मिल जाएगा, previous year paper practice set, video lessons, ये सारे बंडल कोर्स में आपको अवेलेबल हो जाएगा। और अगर आप फिटर स्टूडेंट नहीं हो, Welder, Turner, मशीनिस्ट इसमें एनरोल हो सकते हो, बट बहुत जल्दी आपको सभी ट्रेड के लिए हमारे कोर्स अवेलेबल हो जाएगा हमारे वेबसाइट में और एंड्रॉयड ऐप में भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए और हमारे साथ जुड़े रहिए गाइज। चलिए हम डिटेल में बात करते हैं रिक्रूटमेंट के बारे में। पहले रिक्रूटमेंट के बारे में बताने से पहले आपको पता होना चाहिए, Indian Ordnance Factory OFB board जो था ना, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, वो अभी डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है 7 DPSU, मतलब डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिटी। यहाँ पे आपको देखने मिलेगा, यहाँ पे गाइस देख सकते हो ये 7 DPSU जो है ये 7 डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिटी और 7 DPSU 7 डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिटी के अंडर यहाँ पे फिफ्थ नंबर देख सकते हो yantra india limited. Yantra India limited एक पब्लिक सेक्टर यूनिटी है जिसके अंडर 3 या 4 या 5 फैक्ट्री आता है, 5 या फिर 7 फैक्ट्री हो गया, जितना भी फैक्ट्री आता है वो सारे फैक्ट्री के लिए ये एडवर्टाइजमेंट निकल के आ रहा है। और यहाँ पे आपको एक शॉर्ट नोटिस दिया गया है। चलिए यहाँ पे ये फिफ्थ नंबर है, यहाँ पे अगर गिनेंगे तो फिफ्थ नंबर को अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नया टैब खुल जाएगा और ये है इसका ऑफिशियल वेबसाइट। गाइस देख सकते हो, अगर करियर पोर्टल में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो 27 जनवरी के दिन में ये एक अपडेट जारी किए हैं, trade apprenticeship 57th batch short advertisement, और इसका जो वैलिड फ्रॉम 27 जनवरी 2023 से लेके 28 जनवरी 2023 ये ऐसे लिखा गया है, बट इसका फुल नोटिफिकेशन अभी तक आया नहीं, ना कि इसका ऑनलाइन शुरू हुआ है। तो अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो नया एक एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड होके आ जाएगा। गाइज देख सकते हो ये है इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट।
yantra india limited Ambazari Nagpur। इसका जो हेडक्वार्टर है वो अंबाझरी नागपुर में है। और यहाँ पे गाइस देख सकते हो engagement of trade apprenticeship Indian Ordnance Factory, ये है Indian Ordnance Factory. अगर आपको डाउट हो रहा है तो online application for Indian citizen shall be invited for engagement of 57th batch for non ITI and ITI category of the trade apprenticeship under Apprenticeship Act 1961 Ordnance Factory. तो गाइज यहां पे देख सकते हो दो कैटेगरी में रिक्रूटमेंट आया है। यहां पे दो कैटेगरी में रिक्रूटमेंट आया है, Non ITI and ITI. और Non ITI के लिए 1944 पोस्ट रखा गया है और ITI स्टूडेंट के लिए 3514 पोस्ट रखा गया है। तो पोस्ट बहुत अच्छा रखा गया है, बट ध्यान में रखिए ये एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है अप्रेंटिसशिप के लिए, not a permanent job. Permanent job होता तो मतलब इंडिया में बवाल मच जाता, मतलब माहौल अलग, ITI स्टूडेंट का माहौल अलग बन जाता। मतलब ऑल इंडिया में नहीं, ये तो पांच फैक्ट्री का इतना एडवर्टाइज, इतना नोटिफिकेशन अगर पूरा पूरा बोर्ड निकाल देता सारे तो लगभग 20 से तीस हजार वैकेंसी आ जाता। आएगा जरूर, बट थोड़ा अमाउंट कम आएगा और थोड़ा आपको सब्र रखना पड़ेगा। और इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या बताऊं, Non ITI टेंथ वाला अप्लाई कर सकते हैं, ITI वाले ITI कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ब्रांच वाइज अप्लाई कर सकते हैं। बट यहां पे आपको रिटन टेस्ट देना नहीं होगा। आपके पास अगर अच्छे ग्रेडिंग है और 50% से ज्यादा रखे हो मार्क परसेंटेज जो ITI में है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो, उसी बेस में ही ये सिलेक्शन होगा। बात आता है कि एज लिमिट क्या है, 15 से 24 ईयर, बट यहां पे आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। बट आज पर गवर्नमेंट रूल जैसे कि एस टी एस टी के लिए 5 ईयर, ओबीसी के लिए 3 ईयर, ये सारे एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। बट यहाँ पे आपको अप्लाई करने का लिंक तो दिया गया है बट एक्टिव नहीं किया गया है। हो सके बहुत जल्दी इसका फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा और इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल एक्टिव हो जाएगा। तो तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नहीं तो आप हमारे कोर्स में एनरोल हो जाइए। चाहिए तो आप मेरे WhatsApp में चैट कर सकती हो, कोई भी हेल्प चाहिए। चलिए गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में। रात बहुत हो रहा है, मुझे भी सोना है।